हम बात कर रहे हैं उत्तराखंड के छोटे से गांव में रहने वाले पवन जी की। पवन जी एक किसान थे। उनकी गांव में थोड़ी सी ज़मीन आई हुई थी जिसमें फसल लगाकर अपना और अपने परिवार का गुजारा चलाते थे। पवन जी के परिवार में उनकी बीवी और एक छोटी तीन साल की लड़की थी। पवन जी बचपन से ही महादेव के बड़े भक्त थे। वो भले ही गरीब थे लेकिन अपनी ज़िंदगी में बहुत ही खुश थे। पवन जी का गांव केदारनाथ धाम से थोड़ी ही दूरी पर आया था। पवन जी अक्सर अपने गांव से पैदल ही केदारनाथ धाम महादेव के दर्शन के लिए जाते रहते थे। एक दिन अचानक पवन जी की तबीयत खराब हो गई और जब डॉक्टर को दिखाने गए तो डॉक्टर ने बताया कि आपको कैंसर है, अब आपके पास कुछ ही महीने बचे हैं। और डॉक्टर की यह बात सुनकर पवन जी बहुत ही डर गए और अपनी बीवी और बेटी के बारे में सोचने लगे। जब घर जा रहे थे तभी पवन जी ने सोचा कि इस बात के बारे में मैं अपनी बीवी को नहीं बताऊंगा क्योंकि वो पूरी तरह से टूट जाएगी। एक दिन पवन जी घर से पैदल केदारनाथ धाम महादेव के दर्शन के लिए निकले थे और रास्ते में पवन जी ने महादेव से प्रार्थना की कि हे महादेव, मैंने कभी कुछ गलत काम नहीं किया है, फिर मुझे क्यों ये बड़ी बीमारी हुई है और मेरे सिवाय मेरी बीवी और मेरी बेटी का क्या होगा। जब पवन जी केदारनाथ धाम पहुँचे और दर्शन करके जब मंदिर से बाहर निकले तो बाहर एक नागा साधु बैठा था। वहाँ पवन जी गए और प्रणाम किया। नागा साधु ने पवन जी को पूछा कि तुम कहाँ से आ रहे हो और तुम बहुत ही परेशान लग रहे हो, क्या हुआ है बताओ।
तुम्हें
तभी पवन जी ने सारी बातें बताई और बोले कि अब मेरे पास ज़्यादा वक्त नहीं है क्योंकि मेरे को कैंसर हुआ है और डॉक्टर ने बता दिया है कि अब कुछ ही महीनों में मौत हो जाएगी और इसलिए परेशान हूँ क्योंकि मेरी बीवी और बेटी का मेरे सिवाय कोई नहीं है, मेरे जाने के बाद इस दोनों का क्या होगा।
क्यों
तब नागा साधु ने पवन जी को भभूत दी और बोले महादेव सब ठीक कर देंगे। फिर पवन जी घर लौट गए और जो नागासाधू ने भभूत अपने शरीर पे जो लगाने के लिए दी थी वो लगाई और अचानक से उनके शरीर में कुछ अलग ही महसूस हुआ। और जब दूसरे दिन डॉक्टर को बताया तो रिपोर्ट में कैंसर का जो रोग हुआ था वो अचानक से गायब हो गया था। डॉक्टर सोच में पड़ गया कि ऐसे कैसे हो सकता है। फिर डॉक्टर ने पवन जी को बताया कि आप अभी एकदम ठीक हो, आपके शरीर में से रोग गायब हो गया है, लेकिन ये कैसे हुआ है यह हमको पता नहीं चला। फिर पवन जी को मालूम पड़ गया कि जो नागासाधू ने भभूत दिया था उसकी वजह से ही मैं ठीक हो गया हूँ। वो नागासाधू नहीं साक्षात महादेव थे और महादेव ने ही मुझे नया जीवनदान दिया है। पवन जी ने महादेव का शुक्रिया अदा किया और अपने घर लौटे।